हेलो मेंबर्स, अब देखो यहाँ पे अदानी ग्रुप के बारे में थोड़ी और डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं। सी, आप सभी को पता है कि यहाँ पे यस्टरडे मार्केट में अदानी ग्रुप में काफी अच्छा बाउंस बैक आया। अदानी एंटरप्राइज आठ साढ़े आठ परसेंट ऊपर गया, ठीक है। अब देखो एक दिन पहले यहाँ पे न्यूज आई थी, हम लोग देखो कुछ नई न्यूज डिस्कस करने वाले। ब्लैक रॉक क्या निवेश कर सकता है वन बिलियन डॉलर अदानी ग्रुप में, ठीक है। कुछ न्यूज आती हुई दिखाई दी, वो हम लोग डिस्कस करेंगे इन लेवल्स, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, देखो बात समझो, जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, ठीक है, कि अदानी ग्रुप में बैड न्यूज आई थी। कोई एक पर्सन है या तो बोल सकते हैं कि वेबसाइट है, ठीक है, कैन करके, द कैन करके, उसने एक अफवाह फैलाई थी, या बोल सकते हैं यहाँ पे रिपोर्ट बेकार या फॉल्स रिपोर्ट जारी की थी कि अदानी ने पूरे पैसे चुकाए नहीं है, जो शेयर्स गिरवी थे, ठीक है, वो पूरा पूरे वापस लेते हुए नहीं दिखाई दिया है, ठीक है। ऐसी अफवाह फैलाई थी और एनएससी ने और सेबी ने क्लैरिफिकेशन मांगा था, ठीक है। तो अदानी ने, सीएफओ ने यहाँ पे क्लैरिफिकेशन दे दिया है कि अदानी ने पूरा जो कर्जा है वो रीपे कर दिया है। जो 2.15 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पे जो कर्जा था, ठीक है, जो शेयर्स गिरवी रख के लिए थे, वो पूरे चुका दिए हैं, ऐसी न्यूज थी, ठीक है। तो यहाँ पे अदानी के सीएफओ ने पूरा क्लैरिफिकेशन कर दिया और मैंने आपको बोला था कि अर्ली मॉर्निंग में क्लैरिफिकेशन डेफिनेटली आ सकता है और क्लैरिफिकेशन पॉजिटिव साइड पे आया और अदानी ग्रुप के स्टॉक्स रॉकेट बनते हुए दिखाई दिए। बात समझ रहे हो? तो देखो मैं हमेशा जो लिखता हूं वो सोच समझ के लिखता हूं। मैंने यहां पे क्या लिखा था, फॉल्स न्यूज है क्या, फेक न्यूज है क्या, ठीक है। और ये फेक न्यूज ही निकलती हुई दिखाई दी। और फेक न्यूज क्यों फैलाई थी? क्योंकि ये लोग शॉर्टिंग करते हैं, ठीक है। डेफिनेटली आप देख सकते हैं प्रॉपर एक ब्रेकडाउन था, फेक न्यूज फैला दी और यहाँ पे लोगों ने अच्छे खासे पैसे छापे, दस परसेंट की लोअर सर्किट के अंदर, ऑप्शन चेन के अंदर भर भर के पैसे छापे हैं, ठीक है। और देखो सेबी यहाँ पे कुछ करती भी नहीं है और ऐसा लगता है समटाइम्स तो सेबी भी शायद, ठीक है, मैं डेफिनेटली कंफर्म नहीं बोलूंगा, लेकिन शायद कोई ना कोई तो मिला होगा डेफिनेटली, ठीक है, कि यहाँ पे अंदर अंदर ये सब खिचड़ी पकाते हैं, फॉल्स न्यूज फैलाते हैं, प्रॉफिट करते हैं, बाद में न्यूज अफवाह हो जाती है। ओके, अब देखो बात समझना, अ, ये जो आर्टिकल था, ठीक है, जो कैन ने फैलाया था कि, अ, बैंक ने जो भी शेयर्स गिरवी रखे थे, ठीक है, उसकी रिपोर्ट एनएससी वेबसाइट में अपडेट नहीं हुई है या सर्कुलर अपडेट नहीं हुआ है, तो अदानी के सीएफओ ने यह क्लैरिफिकेशन किया है, ठीक है, कि जनरली जो अपडेट होता है वो end of the quarter update होता है। देखो यहां पे समझो, the exchange will update data on the promoter pledge shares at the end of the quarter and the media report represents deliberate misinterpretation, ठीक है। तो जो भी यहां पे कर्जा रिपेमेंट कर दिया था उसका जो डेटा अपडेट नहीं हुआ है वो generally end of the quarter होता है।
ओके, तो ये फर्स्ट न्यूज थी जिसकी वजह से अदानी ग्रुप पुल बैक करते हुए दिखाई दिया। अब देखो आज लेटेस्ट न्यूज आई है जो फोकस करनी चाहिए और कल शायद मार्केट में इंपैक्ट आ सकता है। और न्यूज क्या है देखो समझो, अदानी के अंदर BLACKROCK शायद निवेश कर सकता है, अपना स्टेक या तो राइज कर सकता है। और वो कैसे, देखो ये अपडेट आती हुई दिखाई दी, आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल के अंदर आर्टिकल अपडेट हुआ है और शायद रिपोर्ट ये ब्लूमबर्ग की है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अदानी ग्रुप जो है, ठीक है, वो करीब दो ट्रांचेस में, यानी कि दो ट्रांचेस में यहाँ पे फंड राइजिंग करता हुआ दिखाई दे सकता है करीब वन बिलियन डॉलर्स। ओके, तो अगर ये फंड रेजिंग करता है डेफिनेटली तो अदानी ग्रुप को डेफिनेटली मदद मिलने वाली है अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, एक्सपांड करने के लिए डेफिनेटली ये मदद होती हुई दिखाई दे सकती है। लेकिन सर एक क्वेश्चन आता है, क्या ये सही न्यूज है या फिर ये भी फेक न्यूज है? देखो इस जनरली मैं आपसे अगर बोलूँ ना तो इसकी कोई अपडेट, ठीक है, जनरली एनएसई वेबसाइट में सर्कुलर अपडेट नहीं होता। अगर पॉजिटिव न्यूज होती है तो कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं माँगता है कि एनएसई ने क्लैरिफिकेशन नहीं मांगा, सेबी ने क्लैरिफिकेशन नहीं मांगा, अदानी भी खुद क्लैरिफिकेशन जनरली नहीं करता, ठीक है। तो मैं एक डाउट रख रहा हूं कि भाई ये न्यूज सही होगी या गलत होगी, ठीक है। तो आप ऐसा मत समझना कि भाई इसका कल क्लैरिफिकेशन अदानी ग्रुप वापस दे देगा कि भाई ये न्यूज फॉल्स है या सही न्यूज है, समझ पा रहे हो। और ये जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है आर्टिकल, उसमें यहाँ पे देखो क्या लिखा है, आ, ये जो मेंशन किया है, ठीक है, वो कौन से पर्सन है, तो कि ऑथोराइज नहीं है मार्केट में, मीडिया में बातचीत करने के लिए। अब अनऑथोराइज पर्सन है, अब कौन होगा वो भी पता नहीं, ठीक है, कोई गली का बच्चा होगा शायद, उसने बोल दिया भाई BLACKROCK से फंड रेजिंग होने वाली है, ठीक है, तो कोई आइडिया नहीं, लेकिन हाँ न्यूज है तो शायद कल फ्राइडे अदानी ग्रुप में स्टॉक्स में थोड़ी बहुत रिकवरी होती हुई आपको दिखाई दे सकती है। क्लियर? अब पॉइंट पे आ जाता है सर अभी करना क्या चाहिए, न्यूज तो पॉजिटिव आ रही है, ठीक है, क्या हो सकता है न्यूज के अंदर? देखो शॉर्ट एंड सिंपल में आप ये समझो कि मार्केट में अदानी ग्रुप में थोड़ी वीकनेस आनी स्टार्ट हुई है। अब देखो सुनो ध्यान से, इंपॉर्टेंट है समझना जो मैं बोलने वाला हूं, क्योंकि ये आपके काम आ सकता है। मुझे किसी रिटेल निवेशक ने पूछा था, हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स ने, कि सर शॉर्ट टर्म में ADANI GREEN या अदानी गैस या अदानी ट्रांसमिशन कोई लेना चाहिए, एक दो महीने के लिए मुझे प्रॉफिट मिल सकता है। तो मैं अभी के लिए टोटली ना बोलूंगा, ठीक है, अभी के लिए टोटली ना बोलूंगा। क्यों? क्योंकि देखो वन वे मूव किया है ये सभी स्टॉक्स ने, Adani transmission, Adani green, Adani gas, one way move किया है। और अगर आप दो महीने की भी बात करते हैं तो मैं आपको बोलूंगा मेरे भाई पांच दिन का भी अभी कंफर्मेशन नहीं है कि पांच दिन के अंदर स्टॉक कंटिन्यूसली तीन चार परसेंट फॉल करके बारह तेरह परसेंट कर देगा, तो आप कहां पे जाओगे?
ठीक है ना। तो अभी शॉर्ट टर्म के लिए या एक महीने के लिए, दो महीने, ऐसा मत सोचना कि भाई ये स्टॉक वर्टिकली ऊपर जाएगा, या मान लो आज ऊपर गया तो कल भी ऊपर जाएगा, ठीक है। ये चांसेस अभी के लिए कम हो जाते हैं। हालाँकि न्यूज पॉजिटिव है तो अभी शॉर्ट टर्म के लिए न्यूज को देख के कूदना मत, ठीक है। शॉर्ट टर्म के लिए न्यूज को देख के कूदना मत। हाँ, आप ट्रेडिंग करना चाहते कर सकते हैं इंट्राडे बेसिस पे जो करना है, लेकिन जब तक आपको ये स्विंग ब्रेक होता हुआ ना दिखाई दे तब तक जल्दबाजी नहीं करनी है। समझ पा रहे हो? ठीक है। अब देखो अदानी एंटरप्राइज के अंदर बात करने जाए तो अदानी एंटरप्राइज का टॉप जब तक ये 2200 को क्रॉस नहीं करता तब तक कोई जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। स्टॉक में वीकनेस है, ओके। स्टॉक का जो सपोर्ट है वो आज का लो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फ्राइडे का, माफ कीजिएगा वेनसडे का, जो 1600 के आसपास है। अगर वो ब्रेक होता है तो फिर स्टॉक 1200 आएगा। तो जब तक ये 1600 ब्रेक ना करे तब तक स्टॉक में पॉजिटिविटी है। ADANI GREEN, देखो ADANI GREEN ऊपर गया था, न्यूज कि भाई यहाँ पे पैसे चुका दिए है प्रॉपरली, ऐसी न्यूज थी, तो भी ADANI GREEN ऊपर गया था लेकिन बाद में फॉल कर गया, यानी कि स्टॉक में वीकनेस है और स्टॉक थोड़ा और नीचे जा सकता है, ओके। तो अगर पूछे कि सर शॉर्ट टर्म में एंट्री नहीं, शॉर्ट टर्म में नो एंट्री, भले पुल बैक करता हुआ दिखाई दे नो एंट्री। अभी आपकी एंट्री होनी चाहिए अगर करनी है, अगर करनी है तो ये स्विंग के ऊपर ही करनी है, उससे पहले नहीं करनी है। समझ में आई बात है? अगर पूछे कहां तक नीचे जा सकता है और सर क्या ये न्यूज का इंपैक्ट जो BLACKROCK ने आ, शायद फंड रेजिंग करेगा BLACKROCK से, वो क्या पॉजिटिव है और क्या ये उससे ऊपर जाएगा? तो भाई चांसेस कम है, उससे ऊपर जाएगा। अदानी एंटरप्राइज में थोड़ी बहुत पॉजिटिविटी आ सकती है, लेकिन Adani Green, Adani transmission and Adani gas में इतनी पॉजिटिविटी आनी बाकी है। ये बातें समझ में? ओके। तो ऑल इन ऑल अभी के लिए ADANI GREEN में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग है, शायद ये 800 850 को रिटेस्ट एक बार करने जा सकता है। ये बातें समझ में? अगर बात करने जाए अदानी ट्रांसमिशन के अंदर तो इसका सपोर्ट है अराउंड 900 का, चांसेस कम है कि ये 900 को ब्रेक करेगा, ठीक है। अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर लेते हैं यहां से, जो अभी रिसेंटली टॉप बनाया है, ठीक है, टॉप बना के जो किया है, तो स्टॉक का अगला जो सपोर्ट आ रहा है वो अराउंड 900 पे ही है एग्जैक्टली, ठीक है। 0.5 का रिजेक्शन देखो यहाँ पे 0.5 रिजेक्शन, ये अराउंड नाइन एट नाइनटी फाइव के आसपास है, ठीक है। तो अगला सपोर्ट वहां पे है। सेम अदानी टोटल गैस, देखो अदानी टोटल गैस में थोड़ी वीकनेस है। अगर मुझसे पूछने जाए तो Adani Green and Adani transmission थोड़े स्ट्रांग है अभी करंट मार्केट में। अगर अदानी गैस की बात करने जाए तो देखो अदानी गैस का सपोर्ट कहाँ पे है, इसका डेली की जगह वन आवर चार्ट ले लेते हैं, ठीक है, ये वन आवर चार्ट है। तो इसका अगला सपोर्ट हो चुका है 800 का। तो अगर ये स्टॉक 800 ब्रेक किया तो डाउन ट्रेंड, एंड अगर स्टॉक 1050 को ब्रेक किया तो अप ट्रेंड में स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। एंड आखिरी क्वेरी हो जाती है, सर adani power में क्या हो सकता है? देखो adani power के लिए शॉर्ट एंड सिंपल बताना चाहूंगा, 150 को ब्रेक करना थोड़ा डिफिकल्ट है। अगर 150 ब्रेक तो फिर ये स्टॉक 100 तक जाएगा, लेकिन चांसेस कम है, तो पैनिक करने की जरूरत नहीं रिटेल निवेशक को। एंड ADANI WILMAR, ठीक है, ADANI WILMAR में थोड़ी वीकनेस स्टार्ट हुई है, लेकिन एक आखिरी सपोर्ट बचा है 300 का, ठीक है। अगर ये 300 ब्रेक हुआ तो फिर स्टॉक में बहुत बड़ी वीकनेस स्टार्ट हो जाएगी। एंड अगर ये स्टॉक अभी 400 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है आज, कल, परसों, तरसों, कभी भी, तो स्टॉक में थोड़ी पॉजिटिविटी रह सकती है। ओके, देखो शॉर्ट एंड सिंपल में ये बताना चाहूंगा, ये तो हो गए सभी लेवल्स, लेकिन क्या पैनिक करने की जरूरत है? क्या लॉन्ग टर्म में करंट लेवल से अदानी ग्रुप में प्रॉफिट हो सकता है? तो देखो जीक्यूजी पार्टनर्स ने तो इसी की वजह से निवेश किया था कि वो लॉन्ग तक, वो लोग लॉन्ग टर्म के लिए प्रॉफिट देख रहे हैं, ठीक है, बड़े प्लेयर्स ने इसी वजह से निवेश किया था। तो अभी आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और वैसे भी अदानी ग्रुप की जो स्टॉक्स है, 4000 का स्टॉक 1000 पे आता हुआ दिखाई दिया, ठीक है, काफी इरोड हो चुका है। अभी ऐसा तो, ऐसा तो है नहीं कि अदानी ग्रुप का बिजनेस बंद हो चुका है, तो ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये काफी बिक चुका है, काफी ओवरसोल्ड है, यहां से ज्यादातर रिकवरी ही पॉसिबल है, ये आप ध्यान में रखिएगा। हालांकि मार्केट में निफ्टी में वीकनेस थी, इसी की वजह से आपको वीकनेस दिखाई दी अदानी ग्रुप में, लेकिन जैसे ही अदानी रिकवर करेगा, माफ कीजिएगा निफ्टी, निफ्टी रिकवर करेगा, आपके अदानी ग्रुप के स्टॉक्स भी रिकवर करेंगे। ओके, तो ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है अभी, जहां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स है और शायद ये सपोर्ट अभी के लिए ब्रेक ना हो। ओके, तो होप मैं आपको इतना समझ में आया, पसंद आया है। फिर कोई क्वेरी रह जाती है टेलीग्राम में आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जीरोधा जो मैं खुद यूज करता हूँ, ठीक है। अ, हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन करोगे तो कुछ मेंबरशिप आपको हम लोग प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। या तो अपने फैमिली मेंबर्स का भी Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, एनीवन अगर हमारी लिंक से करते हैं तो हमको बेनिफिट मिलेगा और हम आपको बेनिफिट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। या फिर आप 900 की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।